सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज का टॉपिक जैसा कि दिख रहा होगा आपको, बहुपद polynomial, ये क्लास नाइन्थ और टेंथ दोनों ही क्लासेस में है। तो ये जो Introduction है ये दोनों क्लासेस के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये वीडियो हमारा हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, इसलिए हिंदी वाले अपना हिंदी वर्जन देखें और इंग्लिश भी समझ लें, और इंग्लिश वाले इंग्लिश में सुने लेकिन हिंदी ना समझें, क्योंकि हिंदी समझ में उनको आएगी, आ जाएगी, वैसे कम कम आएगी। देखिए बहुपद क्या होता है ज़रा समझिएगा। हमको नाम से लग रहा है कि बहु माने बहु, वो वाली बहु नहीं है। मुझे बहुवचन आपने पढ़ा होगा ना, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तो बहुत सारे। और पद माने टर्म, जहाँ बहुत सारे टर्म होंगे, polymers maximum, sorry so many, बहुत सारे, तो बहुत सारे टर्म जहाँ होते हैं उनको हम कहते हैं polynomial, ठीक है। जैसे मान लिया मैं आपसे कहूँ भाई सेवन एक्स वाई जेड, इसमें कितने टर्म हैं, तो आप कहेंगे वन टू थ्री फोर, है ना, फोर है ना, नहीं गलत है। देखिए पहली बात तो टर्म को जो डिसाइड, डिसाइड करता है कितने टर्म है, वो ये इसके बीच में इनटू का साइन लगा है, इनटू नहीं डिसाइड करता, प्लस माइनस करता है। अगर हम, हम कहें कि एक्स सेवन और एक्स के बीच में कौन सा साइन है, तो साइन लगा हो या न लगा हो, ये मल्टीप्लाई का साइन होता है, गुणा का साइन होता है। इनटू वाई होगा, इनटू जेड होगा, तो इनटू में जितने टर्म लिखे होंगे ये सब एक टर्म होते हैं, पहली बात, ठीक है। अगर बीच में हम सेवन एक्स और यहाँ प्लस लगा दें फोर, तो ये जो है टर्म को डिवाइड करता है, तो एक टर्म ये हो गया और प्लस लग गया तो एक उधर हो गया, प्लस एक तरीके से ब्रिज का काम करता है, डिवाइड कर देता है, बांट देता है। तो अगर यहाँ पर मान लिया प्लस का सिक्स वाई भी होता तो एक दो तीन टर्म हो जाते, ठीक है। तो प्लस या माइनस टर्म को डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं करता। डिवाइड जो डिवाइड होता है यानी कि जो भाग होता है वो उसको टर्म को अलग-अलग नहीं करता, ठीक है। तो ये है polynomial. इसमें कुछ बातें पहले समझ लेते हैं, फिर हम एक्सरसाइज पे आते हैं। कुछ बातें समझाएंगे, बहुत डिटेल में हम उतना जाएंगे जितना जरूरत है आपको, जरा समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पर दो प्रकार के टर्म आएंगे। जैसे मैं कहूँ फाइव, पाँच, पाँच एक फिक्स संख्या है, अलग-अलग जगह आप फाइव लिखोगे तो क्या उसका मान बदल जाएगा? नहीं बदलेगा। तो इसको कहा जाता है कांस्टेंट टर्म। ये कैसा टर्म है? ये कांस्टेंट है, जिसको कि अचर कहते हैं। ये अचर है। चर माने होता है जिसकी वैल्यू चेंज होती है, जो बदले वो चर है, ठीक है। और अचर माने जिसकी वैल्यू ना बदले, ठीक है।
और अगर यहाँ पर x के टर्म में कोई चीज़ आ जाए या y के टर्म में आ जाए या z कुछ ऐसा आ जाए, ये सब चर कहलाते हैं, ये चर कहलाते हैं, इंग्लिश में इसको वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। तो अगर x y z ऐसे कोई टर्म हो तो उनको हम वेरिएबल कहेंगे, यानी कि चर कहेंगे, और जो फाइव सेवन सिक्स हो इन्हें हम अचर कहेंगे, कांस्टेंट कहेंगे। इसकी वैल्यू फिक्स रहती है, चेंज नहीं होती है, ठीक है। अब polynomial कोई भी टर्म अगर लिखे हैं उन्हें polynomial कब कहा जाएगा, कैसे आप कहेंगे भाई वो polynomial है या वो बहुपद है? तो आप कहेंगे अभी आपने बताया बहुत सारे पद हों, नहीं वो तो ठीक है, बहुत सारे पद हों, बहुपद होता है, polynomial होता है, लेकिन उसके में एक कंडीशन होती है, जरा ध्यान से समझिएगा। जो चर होता है ना, उस समीकरण में, उस बहुपद में जो चर है, जो वेरिएबल है, उसकी डिग्री हमेशा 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 पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। पहली कंडीशन है, यानी कि यहां कंडीशन है the power of variable, power of vari-, variable should be positive integer. पहली कंडीशन पॉजिटिव इंटीजर, यानी कि चर की घात, क्या लिख रहा हूं, चार नहीं है, चर की घात, मेरी जरा राइटिंग गंदी है, धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, जीरो हो सकती है, पूर्णांक होना चाहिए, पहली कंडीशन है, पहले आप समझ लीजिएगा, ठीक है। यानी अगर मैं आपसे कहूं कहीं पर x की पावर फाइव लिखा है तो हम कहें क्या यह बहुपद है, तो आप कहेंगे yes, because x is variable, x एक चर है और उसकी पावर पॉजिटिव है। लेकिन अगर मैं कहूं कि अंडर रूट x, क्या ये वेरिएबल मतलब ये polynomial है? ये नहीं है, क्योंकि आपने इसके पहले वाले चैप्टर में नाइन्थ में और टेंथ क्लास में जब आप पहुंच गए होंगे तो नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि इस रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू, ये पावर वन बाई टू लिखी है ना, इसलिए ये आपका polynomial नहीं होगा। तो polynomial की पहली जो एसेंशियल कंडीशन ये है कि भाई जो पावर होती है ना x की, वेरिएबल की, जो भी उसमें वेरिएबल हो, x के पदों में दिया हो, y के टर्म में दिया हो, t के टर्म में दिया हो, जो भी दिया हो उसमें, ठीक है, तो उसकी पावर हमेशा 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 धनात्मक पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव इंटीजर ही होनी चाहिए, ठीक है। अब हम कुछ बातें और बताते हैं, पूछते हैं आपसे कि ये polynomial है कि नहीं है, ठीक है। मैं इसको एग्जाम्पल को देता हूं और आप इसको देखिए कि polynomial है कि नहीं है। अगर मैं कहूं कि three x square plus five x plus four ये polynomial है, तो आप कहेंगे हाँ।
क्यों? देखिए थ्री कांस्टेंट है, फाइव कांस्टेंट है, फोर कांस्टेंट है, x की पावर जो है वो टू है। टू कैसी संख्या है? पॉजिटिव इंटीजर है, धनात्मक पूर्णांक है। इसमें इसमें x की पावर क्या है? वन है। वो भी सभी टर्म होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कोई एक टर्म पावर टू हो जाए एक रूट हो जाए, नहीं चलेगा, सब में पॉजिटिव होना चाहिए। और इसमें x है नहीं, अगर x है नहीं तो जीरो है, जीरो हो सकता है, तो ये polynomial है। समझ में आ गई बात? क्यों? क्योंकि आप कहेंगे जो वेरिएबल हैं, जो चर हैं, उनका पावर कैसा आ रहा है? उनका पावर पॉजिटिव इंटीजर आ रहा है, ठीक है। जैसे मैं आपसे कहूं कि ये बताओ, अगर ये दिया है three upon x square plus four x plus five, तब बताओ ये है कि नहीं है? अब आप कहेंगे है, क्योंकि भैया एक्स की पावर टू है। लेकिन भाई साहब, बहन जी, जो भी हैं आप, अपान में तो लिखा है ना, इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये बन जाएगा three x power minus two plus four x plus five. यहाँ पावर निगेटिव आ गई ना। और पहली कंडीशन क्या कही गई कि पावर शुड बी पॉजिटिव, जो घात है वो धनात्मक होनी चाहिए। तो ये polynomial साहब नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? तो आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि पावर इसकी निगेटिव है, इसलिए polynomial नहीं होगा। आगे मान लिया हमने आपको कहा three under root x plus four x square plus seven, ये है कि नहीं है? अब ये घुस गया करके रूट के अंदर, संख्या रूट के अंदर हो सकती है। देखिए ये जो वेरिएबल हैं, जो धना, जो आपके चर हैं, वे उनकी पावर जो है वो रूट में नहीं होनी चाहिए, निगेटिव नहीं होनी चाहिए, ये polynomial नहीं होगा। लेकिन अगर मान लिया ऐसा लिखा हो root three x square plus one upon seven x plus six, अब बताओ ये है कि नहीं है? संख्याओं को मत देखिएगा आप, जो उसमें वेरिएबल है, जो उसमें चर है उसको देखिएगा। x की पावर टू पॉजिटिव है, x की पावर वन पॉजिटिव है, यहाँ x पावर जीरो है। आपको इस रूट से मतलब नहीं है क्योंकि ये कांस्टेंट पे चढ़ा हुआ है, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो ये polynomial को पहचानने का तरीका होता है, ठीक है। अब polynomial को कुछ नाम है, देखो नाम देने के अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं, स्टैंडर्ड होते हैं। जैसे आप किसी को नाम देते हैं कलुआ, भुरवा, भोरा कलर, काला कलर, तो कलुआ आ गया, यानी कलर के हिसाब से आप दे रहे हैं। लंबू, छोटू, ठिनगू, हाइट के हिसाब से आपने नाम दे दिया, गंजू, बालों के हिसाब से नाम दे दिया। वैसे ही polynomial में भी नाम है। तो एक तो हम इसका नाम देंगे according to number of terms, पदों की संख्या से उसके नाम होंगे, और दूसरा उसकी डिग्री से उसका नाम बनेगा, ठीक है। तो इसके नामनक्लेचर कैसे होता है जरा समझिएगा। तो पहले तो आपने पहचानना सीख लिया कि polynomial यानी कि बहुपद कौन होगा कौन नहीं होगा, ठीक है। अब मैं उनका नामनक्लेचर बता रहा हूं कि उसको नाम कैसे आप देंगे। देखो ध्यान से, सावधान।
अच्छा, नंबर ऑफ टर्म्स अभी हमने बताया कि भाई नंबर ऑफ टर्म्स पहचानेंगे कैसे, यानी कि पदों की संख्या कैसे आप जानेंगे, पदों की संख्या। ये पद है, पद माने <laughs> पद माने <laughs> टर्म्स होता है, गलत मत सोचिएगा। अब सुनिए ध्यान से, एक पद दो पद ऐसे टर्म होते हैं। हमने कहा था अगर सेवन एक्स हो तो कितने टर्म है, सेवन और एक्स के बीच में कौन सा साइन मैथमेटिक्स का लगा है? मैथमेटिकल ऑपरेशन के चार साइन होते हैं, प्लस यानी जोड़ना, माइनस यानी माइनस करना यानी घटाना, मल्टीप्लाई यानी गुणा करना, डिवाइड यानी भाग करना। तो इसके इसके बीच में मल्टीप्लाई का साइन है और मल्टीप्लाई का साइन टर्म को डिवाइड नहीं करता, ये एक टर्म है। अगर प्लस का कुछ लिखा हो तो दो टर्म है, या मान लिया कहीं पर लिखा हो three x square plus seven x minus six, तो तीन टर्म है। डिवाइड करेगा ये टर्म को, ठीक है। मल्टीप्लाई और डिवीजन मतलब भाग का साइन टर्म्स को अलग अलग नहीं करता है। तो टर्म्स के नाम कैसे रखेंगे, ठीक है, नॉमेनक्लेचर कैसे इसका किया जाएगा, नामकरण संस्कार कैसे किया जाए कि किस हिसाब से इसका नाम रखा जाए। तो देखिए ध्यान से, अगर वन टर्म हो यानी कि एक पद हो तो उसको हम कहेंगे, उसका नाम देंगे monomial. Monomial, मोनो माने वन होता है, ठीक है, monomial. जैसे मोनो सॉन्ग आपने सुना होगा, एक आदमी गाना गाता है तो मोनो सॉन्ग होता है, ठीक है। Monomial यानी एक पदी कहलाता है जिसमें एक टर्म हो। जैसे हमने कहा सेवन एक्स वन टर्म है, ठीक है। जैसे मैंने कहा nine x square one term है। हमने कहा सिक्स, आप कहेंगे अरे इसमें तो एक्स है ही नहीं है, एक्स की पावर जीरो है इसमें, तो वन टर्म है। तो जहां पर नंबर ऑफ टर्म्स एक होगा उसको हम क्या कहेंगे, वन टर्म के लिए monomial या एक पदी कहा जा, कहा जाता है, ठीक है। अगर कहीं टू टर्म्स हो, दो पद हो, द्विपद हो, द्विपद, तो इसको कहते हैं Binomial. Binomial यानी द्विपदी, दो पद हो। पद को डिवाइड कौन करता है, प्लस और माइनस का साइन। तो जैसे मान लिया हमने लिख दिया सेवन एक्स यहां पर था, हमने लिख दिया सेवन एक्स प्लस फोर, कितने टर्म हो गए, दो टर्म हो गए, ठीक है। मैंने नाइन एक्स स्क्वायर किया, हमने कहा nine x square plus seven x, कितने टर्म हो गए, दो टर्म हो गए। तो जहां पर दो टर्म होंगे उस बाइनो, उस polynomial का नाम क्या होगा, that is binomial, ठीक है। अब अगर तीन टर्म हो गए, थ्री टर्म्स हो जाए उसमें, थ्री टर्म्स, तो उसको कहते हैं, क्या कहेंगे, एक के लिए मोनो, दो के लिए बाई, तीन के लिए ट्राई, Trinomial.
Trinomial त्रिपदी, त्रिपदी यानी कि जैसे हम लिख दें nine x square plus seven x plus seven, जैसे लिख दें हम nine x cube plus seven x square plus eight, कुछ भी लिख दीजिए, ये क्या लिखा उससे कोई मतलब नहीं है। नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो कितने होने चाहिए, तीन होने चाहिए, ठीक है। तो ये आपके हो गए नंबर ऑफ टर्म्स के हिसाब से, ठीक है। और अगर तीन से ज़्यादा है तो तीन से ज़्यादा है तो उसको हम polynomial कहेंगे, polynomial बहुपद। देखिए बहुपद ये भी है, polynomial ये भी है, लेकिन इसका एक निक नेम हो गया लंबू आदमी वो भी है, गंजू आदमी वो भी है, कलुआ आदमी वो भी है, केवल उसको थोड़ा सा आपने उसका एक निक नेम दे दिया। तो अगर एक टर्म है तो monomial एक पदी, दो पद है Binomial द्विपदी, तीन टर्म है Trinomial त्रिपदी। है वो polynomial लेकिन उसका एक और अलग से नाम दे दिया गया। तो ये आपके टर्म्स के हिसाब से उसका नामनक्लेचर है, कैसे नाम रखे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें है भाई polynomial इन वन वेरिएबल, एक चर वाले, एक वन माने एक, वेरिएबल मतलब चर वाले बहुपद, और polynomial का मतलब होता है बहुपद। जरा राइटिंग गंदी है देख लीजिएगा, हिंदी वाले अपना हिंदी वर्ड देखें केवल। देखिए नाम से लग रहा है कि किसी polynomial के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें जो चर होगा वो एक होगा, या तो एक्स होगा या तो वाई होगा या तो जेड होगा, ठीक है। तो जैसे मैं ऐसे लिख देता हूँ seven x square plus six x plus four, तो केवल एक्स है ना इसमें, मतलब भाई जो one two three four five ये तो गिनतियाँ होती हैं, काउंटिंग नंबर्स होते हैं, ये कांस्टेंट होते हैं। X Y Z P Q R जितने भी आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट यूज किए जाते हैं वो सब वेरिएबल होते हैं, वे सब चर होते हैं, ठीक है। इसमें कुछ नाम और आएंगे। एक तो आपसे पूछा जाएगा कोफिशिएंट निकालिए, कोफिशिएंट निकालिए, ठीक है। इसको हिंदी में क्या कहा जाता है, कोफिशिएंट को नाम दे सकते हैं आप, इसको गुणांक कहते हैं। क्या कहते हैं? गुणांक। अगर हिंदी में आपको वर्ड से परिचय हो तो गुणा माने गुणे में, अंक माने अंक, मल्टीप्लाई में जो अंक लिखा हो, अंक लिखा हो, नंबर लिखा हो। देखिए जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई ये आपका है polynomial, ये एक बहुपद है, ठीक है, और आपसे कहा जाए कि आप निकालो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यानी आपसे कहा जाए कि भाई एक्स स्क्वायर का गुणांक निकालो, तो अब बताओ एक्स स्क्वायर साथ मल्टीप्लाई में कौन लिखा है, सेवन, तो इसका कोफिशिएंट सेवन हो जाएगा। अब अभी आप कहेंगे भैया आप तो कांस्टेंट बता रहे थे, आप तो चर बता रहे थे, वे चर ही है, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, अचर बता रहे थे, अभी तो आप बता रहे हो कोफिशिएंट कहते हैं इसको, ये कांस्टेंट ही है, लेकिन एक्स स्क्वायर के साथ आ जाने पर इसका नाम चेंज हो जाता है। जैसे आप अपने पापा के साथ जाते हैं तो आप बेटा बन जाते हैं, आप मामा के साथ जाते हैं तो आप भांजा बन जाते हैं, आप चाचा के साथ जाते हैं आप उसके भतीजा बन जाते हैं, वैसे तो आप इंसान ही रहते हैं। तो अकेला तो ये रहेगा तो ठीक, कोई बात नहीं, किसी के साथ मल्टीप्लाई में आएगा तो उसका निकनेम चेंज हो जाता है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स निकालो, यानी एक्स का गुणांक निकालो, इसी वाले में हम बात कर रहे हैं जो ऊपर लिखा है हमने, इसी वाले में, तो एक्स के साथ इंटू में क्या लिखा है सिक्स, तो सिक्स हो जाएगा। तो एक तो इस मत बात हम कर रहे हैं टर्मिनोलॉजी की, इसमें कौन कौन से टर्म्स यूज होंगे, ठीक है। तो एक तो आपका नंबर ऑफ टर्म्स के हिसाब से नाम आपने देखा, monomial, Binomial, Trinomial, एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी, बहुपदी, ठीक। अब आप कोफिशिएंट कैसे निकालेंगे इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखिए <clears throat> अब आपको निकालना है डिग्री ऑफ Polynomial, मतलब Polynomial का जो खानदान है ना, उस खानदान में जितने भी लोग हैं उनके सबकी परिचय दिया जा रहा है कि टर्म के हिसाब से उसका नाम क्या है, उसका कोफिशिएंट क्या होता है। डिग्री का मतलब होता है कि maximum power of, maximum power of variable, variable in given polynomial, given polynomial को हम डिग्री कहते हैं। Is called degree, is called degree of polynomial, is called degree of polynomial. घात यानी बहुपद में चर की अधिकतम घात, अधिकतम घात को हम कहते हैं बहुपद की घात, बराबर बहुपद की घात। यानी बहुपद की घात मतलब मैक्सिमम पावर, चूंकि हिंदी में घात को भी पावर ही कहते हैं। अब यहाँ पर डिग्री अलग चीज होती है, पावर दो, दो इंग्लिश वर्ड हैं, उसमें एक ही इंग्लिश से काम चल जाता है, ठीक है। तो जो मैक्सिमम पावर होगी किसकी, वेरिएबल की, कांस्टेंट की नहीं, एक्स वाई जेड की। जैसे या अब मान लेते हैं हमने लिख दिया seven x power four plus three x square plus six, ऐसे लिख दिया, और हमने कहा इसकी डिग्री बताओ, इसकी डिग्री क्या है, इसकी घात क्या है, डिग्री बताओ यानी कि घात बताओ। तो आप पहले तो तलाशिए कि इसमें वेरिएबल कौन है, चर कौन है। तो आप कहेंगे भाई चर तो एक्स है, वेरिएबल तो एक्स है। तो एक्स की जो मैक्सिमम पावर होती है, जो अधिकतम पावर होती है, अधिकतम पावर क्या है, चार, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, चार।
ये इसको डिग्री निकालने का तरीका होता है, ठीक है। अब डिग्री के हिसाब से इसके नाम भी कुछ तय किए गए हैं, उन्हें समझ लीजिए। <clears throat> देखिए, डिग्री के हिसाब से, पावर के हिसाब से, घात के हिसाब से इनका नामनक्लेचर किया गया। पहला दिया गया linear polynomial, जिसको रैखिक बहुपद कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो वेरिएबल होता है ना, जो चर होता है, उसकी अधिकतम घात वन होती है। यानी इसमें क्या होगा कि मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल, या ये ना लिखिए आप, क्योंकि मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल का एक नाम दिया आपने डिग्री, घात बताया ना आपने, यानी इसमें डिग्री जो होती है ना, डिग्री ऑफ polynomial, polynomial बहुपद की जो घात होती है वो होती है वन। यानी इसमें जो polynomial लिखा होगा उसमें जो वेरिएबल होगा, जो चर होगा, उसकी अधिकतम पावर वन होगी। जैसे आपने कहा सेवन एक्स ऐसा लिख दिया, या आपने लिखा थ्री एक्स प्लस फोर ऐसा लिख दिया, मतलब टर्म कितने उससे मतलब नहीं है, आपने एक टर्म लिखा, दस टर्म लिखा, वो अलग चीज़ है, लेकिन अधिकतम पावर इसकी वन होनी चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होनी चाहिए, इसमें डिग्री टू होनी चाहिए। अब हिंदी आप जानते हैं डिग्री को घात कहते हैं, इसमें डिग्री टू होनी चाहिए। जैसे हमने लिखा three x square plus four x plus five, ऐसा नहीं है कि अगर x की पावर टू लिखी है तो x की पावर वन होना ही चाहिए, ना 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 ना, टर्म्स कितने भी हों उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, x की पावर टू होना चाहिए उसमें। जैसे <coughs> मैंने लिखा सेवन एक्स स्क्वायर, चलेगा, एक ही टर्म है, इसमें क्या दिक्कत है। टर्म के हिसाब से इसका नाम monomial है, एक पदी है, डिग्री के हिसाब से ये दो डिग्री का है तो quadratic है, ठीक है। इसके बाद इसमें डिग्री थ्री होनी चाहिए, क्यूबिक में क्या होनी चाहिए, डिग्री थ्री होनी चाहिए। जैसे मैंने कहूँ seven x cube plus four x, तो ये आपका त्रिघात बहुपद है, क्यूबिक है। या मैं कहूँ nine x cube plus three x square plus four, मतलब एक्स क्यूब होने के बाद एक्स स्क्वायर होगा ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है, हो भी सकता नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, चार डिग्री का नाम जनरली बुक में नहीं दिया होता है, आपके लेवल से मतलब नहीं है, लेकिन लिख देता हूं। चार डिग्री को बाई quadratic कहते हैं या क्वार्टिक कहते हैं, चतुर्घात। हिंदी में तो कोई दिक्कत नहीं, चतुर्घात चार डिग्री नाम से लग रहा है हिंदी में, तो ये आपका seven x power four plus nine x ऐसा लिखा हो, टर्म कितने कोई मतलब नहीं, अधिकतम पावर चार होनी चाहिए, तो डिग्री के हिसाब से इसका नाम ये लिखा है, ठीक। देखो ये पूरा polynomial का जो परिवार है ना, उसके परिवार के सदस्यों का परिचय आपके कराया जा रहा है, और बाद में आपसे पूछा जाएगा ये कौन, चाचा, हाँ ये तो मामा है। तो अब एक जैसा चेहरा दिखेगा, तो ध्यान समझिएगा क्या कहा क्या जा रहा है आपसे, ठीक है। एक और नाम आया है कांस्टेंट polynomial, अचर बहुपद। नाम से लग रहा है जिसमें कांस्टेंट टर्म दिया हो। आपको दे दिया सेवन, केवल लिख दिया सेवन, ओके, इसमें तो एक्स वाई जेड है ही नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। सेवन है तो मतलब सेवन का मतलब क्या लिखा है यहाँ पर, सेवन एक्स नहीं है तो एक्स पावर जीरो है, ठीक है, डिग्री इसकी जीरो होगी। या हमने लिख दिया नाइन, या हमने लिख दिया पाई, क्योंकि पाई कांस्टेंट होता है आप जानते हैं, तो ये आपके कांस्टेंट हो जाएंगे अचर बहुपद। और अगर जीरो लिखा है तो ये जीरो शून्य बहुपद कहलाता है, जीरो polynomial, ठीक है। इसकी डिग्री डिफाइन नहीं होती है, क्योंकि जीरो को आप चाहें तो जीरो एक्स पावर पांच हजार लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। कभी कभी आता है कि what is the degree of zero polynomial, zero polynomial की डिग्री क्या होती है, तो आप लिखेंगे not defined. Any power you can write. Zero into x power five thousand लिख दो, जीरो इंटू एक्स पावर फिफ्टी लिख दो, तो वैल्यू तो जीरो ही रहनी है ना। तो कभी कभी पूछा जाता है कि what is the degree of zero polynomial, तो आप कहेंगे नॉट डिफाइंड। तो समझ में बात यहां तक तो आ गई होगी। अभी तक आपने जो polynomial देखा, बहुपद का इंट्रोडक्शन देखा, वो नाइन्थ और टेंथ दोनों लेवल के लिए था, नाइन्थ के लिए भी था और टेंथ के लिए भी था। अब चूंकि हमें नाइन्थ को डिस्कस करना है तो नाइन्थ के लिए जितना मैटर हम दे चुके हैं वो दे चुके हैं, वही पूरा टेंथ में मिलेगा। अब अपनी एक्सरसाइज पे डायरेक्ट आ जाइए, exercise 2.1 ninth class, ठीक है। अब जरा समझिएगा, हिंदी वाले हिंदी वाली बुक अपनी उठा लें, इंग्लिश वाले इंग्लिश वाली उठा लें, हिंदी वाले हिंदी में समझें, इंग्लिश वाले इंग्लिश में समझें, दोनों ही भाषाओं में आप समझ सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following expressions are polynomial in one variable and which are not, state the reason for your answer. निम्न व्यंजकों में कौन-कौन से एक चर के बहुपद हैं और कौन-कौन से नहीं हैं, कारण के साथ उत्तर दीजिए। बता दिया चर क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, एक्स वाई जेड ये वेरिएबल होते हैं। एक है यानी कि या तो पूरा का पूरा जो पी एक्स जो बहुपद होगा वो पी एक्स पी के टर्म में होगा, एक्स सॉरी एक्स के टर्म में होगा, या तो वाई के टर्म में होगा, या तो जेड के टर्म में होगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये है कि जो डिग्री है, जो पावर है, वो धनात्मक संख्या होनी चाहिए, पॉजिटिव नंबर होना चाहिए। जीरो हो सकता है, नेगेटिव नहीं होगा, रूट नहीं चलेगा, ठीक है। नंबर पे रूट चलेगा, एक्स वाई जेड पे रूट नहीं चलेगा। तो जो नहीं होंगे उन्हें समझाना पड़ेगा क्यों नहीं है, और जो है वो तो यस लिख देंगे आप। जैसे इसके पार्ट हम ले रहे हैं, पहला पार्ट है four x square minus three x plus seven, पहला पार्ट है इसका four x square देखिए हमने एक साथ लिख दिए हैं, बता रहे इसमें कौन सा बहुपद है, polynomial है इन वन वेरिएबल। पहला देखिए ये केवल x के टर्म में दिया है, यानी ये तो क्लियर हो गया कि ये वन वेरिएबल है, ठीक। x की डिग्री यहाँ क्या है टू, यहाँ डिग्री है वन और यहाँ नहीं है तो जीरो, यानी ये जो polynomial की कंडीशन होती है उसको फुलफिल कर रहा है, यानी बहुपद की जो कंडीशन है वो फॉलो कर रहा है। तो आप कहेंगे yes it is polynomial, yes, बस ये लिख दीजिए, ये बहुपद है, ठीक। यहाँ पे आइए, ये पूरा टर्म y के टर्म में दिया हुआ है, यानी कि वन वेरिएबल है, एक चर है। चलिए y की डिग्री टू, अब आप कहेंगे यहाँ तो रूट लग गया, रूट कांस्टेंट पे लगा हुआ है, y पे नहीं लग सकता, ठीक है। तो यानी ये भी आपका आंसर क्या हो गया, यस। यहां पे आओ, ये t के टर्म में है, यहां तक तो ठीक है, लेकिन t की पावर ये रूट लग गया ना, और रूट का मतलब पावर हाफ होती है, तो ये नहीं है, नो न, नहीं। अभी हिंदी में नो आप जानते हैं किसको कहते हैं, ठीक है। क्यों नहीं है रीजन देना पड़ेगा। आप लिखेंगे as power of t is half, power of t is half, t की घात हाफ है, एक बटे दो है। इसलिए अभी हमने कहा कि पावर क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, पॉजिटिव इंटीजर होनी चाहिए, जीरो हो सकता है, निगेटिव नहीं चलेगा, वन बाई टू वगैरह नहीं चलेगा। अब यहाँ पे आओ, ये टू अपान वाई आ गया ना, अपान भी थोड़ी हो सकता है भाई। इसको अगर हम लिखें, इस y को ऊपर ले जाएं तो y की घात माइनस वन हो जाएगा ना, तो y के टर्म में तो है, ठीक है, वेरिएबल तो एक ही है, लेकिन ये polynomial नहीं है, ये बहुपद नहीं है, क्योंकि घात क्या है, पावर क्या है, निगेटिव है। तो आप लिखेंगे नो, क्यों, as power of y, power of y is minus one, y की घात माइनस वन है। अब आप कहेंगे y की घात जो है पावर वन भी तो है, उससे मतलब नहीं है भाई, जितनी भी पावर होनी चाहिए वो पॉजिटिव होनी चाहिए। यहां पे आओ, पावर तो ठीक है, सब में पॉजिटिव चलेगा, लेकिन यहां तीन वेरिएबल हैं, तो ये भी आपका नहीं है, polynomial है, ये बहुपद तो है ये, लेकिन ये वन वेरिएबल नहीं है। क्यों, as it contains three variable, it contains three variable, इसमें तीन चर हैं। आप कहेंगे इसमें तीन चर हैं, इसलिए ये एक चर वाला बहुपद नहीं है, ये वन वेरिएबल वाला polynomial नहीं है। तो this is the first question answer. Okay, देखिए सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि write the coefficient of x square of the following, निम्न में एक्स स्क्वायर का गुणांक लिखिए, यानी एक्स स्क्वायर जो टर्म है ना इसमें, उसमें मल्टीप्लिकेशन में जो नंबर आ रहा है उसको लिखना है। तो हम यहां पर लिखने जा रहे हैं, लिखेंगे एक में लिखूंगा मैं Coefficient of x square, यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक। सब में यही लिखना है, ये, ये लैंग्वेज सब में लिखनी है, ठीक है। यही यहाँ भी लैंग्वेज होगी, यही यहाँ भी लैंग्वेज होगी, यही यहाँ भी लैंग्वेज होगी। अब आइए यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में क्या लिखा है, आप कहें कुछ नहीं लिखा है। अच्छा, अगर टू के साथ हम कहें मल्टीप्लाई में क्या लिखा है तो आप कहेंगे वन लिखा है, तो वन तो होता है ना, तो इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। यहाँ एक्स स्क्वायर साथ मल्टीप्लाई में क्या लिखा है, माइनस वन, निगेटिव साइन है ना, तो इसका माइनस वन हो जाएगा। ये लिख के लिखेंगे coefficient of x square minus one. इसमें एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में क्या लिखा है, पाई बाई टू, तो इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा। इसमें एक्स स्क्वायर साथ क्या लिखा है, तो आप कहेंगे एक्स स्क्वायर है ही नहीं इसमें। अगर यहाँ एक्स स्क्वायर नहीं है तो मान लेते हैं कि जीरो एक्स स्क्वायर लिखा होगा, तो यहाँ कोफिशिएंट जीरो हो जाएगा। देखिए अकेला अगर नंबर होता है कहीं पर, से टू अकेला है तो कांस्टेंट होगा, अचर होगा, लेकिन अगर किसी के साथ मल्टीप्लाई में है ये, ये तो ये कोफिशिएंट हो जाता है, गुणांक हो जाता है। तो this is the second question. देखिए थर्ड क्वेश्चन कह रहा है give one example each of the binomial. Binomial का मतलब binomial ऑफ डिग्री 35। कह रहा है कि 35 घात का एक द्विपद लिखिए। जरा ध्यान से समझिएगा, इस क्वेश्चन हो सकता है आपके आंसर टैली न करे इसका। मतलब डिग्री 35 होनी चाहिए, डिग्री 35 होना चाहिए, टर्म दो होने चाहिए। अब आप अगर एक्स पावर 35 लिखते हैं, लिख दिया आपने, अब इसके साथ मल्टीप्लाई कुछ भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता, और इसमें प्लस में जो भी चाहो लिख दो, लेकिन भैया एक्स की डिग्री नेगेटिव नहीं लिखेंगे आप। जैसे आपने 4 लिख दिया, ये भी हो सकता है। एक्स की अधिकतम पावर कितनी है, 35 है, यानी इसकी डिग्री कितनी हो गई, 35 हो गई। टर्म कितने हो गए, दो हो गए। तो जैसा दिया गया है वो कंडीशन ये मान रहा है ना। या आप चाहो तो लिख दोगे केवल x power 35 plus x power 34, ये भी हो सकता है, क्योंकि डिग्री का मतलब मैक्सिमम पावर होती है, तो मैक्सिमम पावर 35 होनी चाहिए। इसके बाद आप इनटू में कुछ लिखो, प्लस में कुछ लिखो, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक। और दूसरा कह रहे हैं कि monomial लिखिए, यानी कि एक पदी लिखिए और उसकी डिग्री 100 हो, तो केवल एक पदी हो, यानी एक्स पावर 100 लिख दीजिए। अब इसके साथ चाहे 2 लिखो, चाहे 3 लिखो, चाहे कुछ नहीं लिखो, एक ही टर्म होना चाहिए ना। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया जाकर के, ठीक है। देखिए फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि write the degree of the following polynomial, निम्न बहुपदों की घात लिखिए। डिग्री क्या बताई गई, मैक्सिमम पावर ऑफ वेरिएबल, जो भी चर लिखा है उसकी जो मैक्सिमम पावर होगी, तो हम इसकी डिग्री लिखने जा रहे हैं सबकी। यहाँ लिखे जा रहे हैं डिग्री, सब में लिखेंगे आप।
इसमें x की अधिकतम पावर क्या है? तीन, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई? थ्री। डिग्री बोले तो घात, अब इतनी हिंदी वालों को इंग्लिश आती है। इसकी मैक्सिमम पावर कितनी है? टू, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई? टू। इसमें मैक्सिमम पावर कितनी है? आपके यहाँ तो रूट लिखा हुआ है, हमने कहा था नंबर रूट के अंदर हो सकते हैं। डिग्री कितनी हो गई? वन, इसकी डिग्री हो गई वन। इसकी डिग्री नहीं है, जिसमें नहीं होता है ना उसमें, जैसे इसमें x नहीं है तो इसको चाहो तो x पावर जीरो लिख सकते हो, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी? जीरो। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन में डिग्री हो गई। अब पहचाना आप जानते हैं कि डिग्री कैसे पहचानी जाती है, ठीक है। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहा है कि classify the following as linear, quadratic and cubic polynomial. बताइए कि निम्न बहुपद में से कौन से रैखिक हैं, कौन से द्विघाती हैं, कौन से त्रिघाती हैं। बहुत सिंपल सी चीज है। quadratic मतलब दो डिग्री, द्विघाती, हिंदी में तो ऐसे मालूम द्विघाती, एक घाती, एक घाती को रैखिक कहा जाता है। इसमें डिग्री क्या है? टू, और डिग्री टू होती तो क्या होता है? quadratic, यानी ये quadratic है, quadratic ये हिंदी में बाद में लिख रहा हूं। इसकी डिग्री कितनी है? तीन। तीन डिग्री के नाम को क्या कहते हैं? क्यूबिक, जिसको क्यूबिक कहते हैं। इसकी डिग्री कितनी है? मैक्सिमम पावर ऑफ वाई होता है, मैक्सिमम पावर कितनी है? टू, यानी कि कैसा है? quadratic. अभी हम बता चुके हैं नाम, नॉमेनक्लेचर इसका क्या है। इसकी अधिकतम डिग्री क्या है? वन। वन के लिए क्या करते हैं? linear. इसकी डिग्री कितनी है? वन, क्या कहेंगे? linear. इसकी डिग्री क्या है? दो, क्या कहेंगे? quadratic. हमें नंबर ऑफ टर्म से मतलब नहीं है कि दो टर्म है तो Binomial, उससे मतलब नहीं है, डिग्री के हिसाब से उसका नॉमेनक्लेचर है, डिग्री के हिसाब से नाम लिखना है। quadratic, इसमें डिग्री कितनी है? तीन, क्यूबिक। हिंदी में आप जानते हैं ये quadratic बोले तो द्विघातीय, क्यों दो घात है इसमें, द्विघातीय। क्यूब ये इसमें कितनी घात है, कितनी डिग्री है? तीन, तो ये त्रिघातीय है, त्रिघातीय, त्रिघातीय बहुपद ऐसा लिखा जाएगा। ये द्विघातीय, इसमें डिग्री कितनी है? वन, तो इसको रैखिक कहते हैं। रैखिक इसलिए कहा जाता है ना कि अगर आप इसका ग्राफ खींचोगे तो एक लाइन बनती है। अभी हम थोड़ी देर पहले इसमें एक ग्राफ खींच रहे थे, नहीं आपकी क्लास का नहीं था, सॉरी वो टेंथ क्लास का था। इसको रैखिक कहते हैं। कोऑर्डिनेट में आपको खींचना सिखाया जाएगा इसमें। इसमें quadratic यानी कि द्विघातीय और ये आपका त्रिघातीय। राइटिंग थोड़ा गंदी है, मैनेज कर लीजिएगा, बोल भी देता हूँ इसलिए क्लियर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपकी एक्सरसाइज का समापन हुआ। Okay, good night.